Hey viewers, welcome back to my channel. आज की हमारी रेसिपी है orange semolina almond cake, जिसमें ना तो शुगर होगा और ना ही ऑयल या बटर होगा। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले दिए हुए इंस्ट्रक्शन पढ़ लें और उसके बाद रेसिपी स्टार्ट करें। तो सबसे पहले हम एक बाउल ले लेंगे और उसमें डालेंगे MILK और साथ ही साथ ऐड करेंगे VINEGAR। इन दोनों को अच्छे से मिक्स करके पाँच मिनट तक के लिए साइड में रख दीजिए। आफ्टर फाइव मिनट्स आप देखेंगे कि MILK इस तरह से कर्डल हो गया है, दैट मीन्स हमारा बटर MILK रेडी है। अब हम इसमें semolina FLOUR डाल देंगे। semolina को मैंने ग्राइंड कर लिया था, जिसके वजह से ये इस तरह का टेक्सचर हो गया है। अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करके हाफ एन आवर के लिए सोक करने के लिए रख देंगे। अब हम एक बाउल ले लेंगे और उसमें डालेंगे हनी और साथ ही साथ हम इसमें सोक्ड semolina FLOUR डाल देंगे और इन दोनों को अच्छी तरह से आप मिक्स कर लीजिए। जब ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तब हम इसमें अपने ड्राई INGREDIENTS शिफ्ट कर लेंगे। तो इसके लिए हम लेंगे ALMOND FLOUR, salt, baking powder और बेकिंग सोडा। इन सब ड्राई इंग्रेडिएंट को आप छान लीजिए अपने वेट इंग्रेडिएंट्स में और मिक्स कर लीजिए। जब बैटर अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तब हम इसमें डालेंगे ऑरेंज जेस्ट। मैंने यहाँ पे टू ऑरेंज के जेस्ट लिए हैं, जिससे इसका टेस्ट और फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है। ऑरेंज जेस्ट मीन्स आपको ऑरेंज के छिलकों को ग्रेट करके इसमें डालना है। हमारा केक बैटर पूरी तरह से रेडी है। अब मैं इसे ट्रांसफ़र कर दूंगी अपने प्रिपेयर्ड टिन में। मैं यहाँ पे सिक्स इंच लॉन्ग टिन का यूज़ कर रही हूँ। बैटर डालने के बाद आप इसे अब टैप कर लीजिए और उसके बाद हम इसे बेक करने के लिए प्री हीटेड ओवन में 40 मिनट्स के लिए बेक कर लेंगे एट 170 डिग्री सेल्सियस पे। अगर आप बिगनर हैं तो प्लीज़ मेरे दिए हुए इंस्ट्रक्शन को ध्यान से पढ़िए। केक बनने के बाद हमें उसे तुरंत टिन से नहीं निकालना है, थोड़ी देर रुक कर, आई मीन फिफ्टीन ट्वेंटी मिनट्स रुक कर हमें इस तरह से बटर पेपर हटाना है और इसे कूलिंग रैक पे रखना है ताकि ये पूरी तरह से ठंडा हो जाए। जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा तब हम इसकी स्लाइसिंग करेंगे। अब मैं आपको स्लाइसिंग करके दिखाती हूँ कि इसका टेक्सचर और टेस्ट कैसा होगा। ये टेक्सचर में कुछ इस तरह से दिखेगा और जब आप इसे टेस्ट करेंगे तो आपको बीच-बीच में थोड़ा सा क्रंचीनेस का एहसास होगा, वो है semolina की वजह से, SOOJI की वजह से। और ये टेस्ट में तो बहुत बेहतर है ही। सो फ्रेंड्स, इसे आप भी बनाइए और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में भी शेयर कीजिए ताकि वो भी ये हेल्दी केक बना करके एंजॉय कर सकें। और अगर आप मेरे इस चैनल में नए हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप आने वाली वीडियो से अनजान ना रहें। Thank you so much for watching.